जे हिंदोस्तो सागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी सायत के बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा वस्त देखना है अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क कर लें बेल आइकन दवाएं और पर क्लिक करें ताकि और वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे एक कॉस्चन है जो आपके बहुत ही महत्तपुन कॉस्चन है और किसी ने किसी अक्जाम में जरू पूचे गए हैं तो आज का फ़र्ष्ट कॉस्चन है कि अकाल पुर आपको यहाँ पर याद रखना है कॉस्चन नंबर आपका दो पूचा है गड़े संकर विद्याती रचत गांधी जीवनी है बापू कर्मेंबीर गांधी या फिर स्री गांधी अकाल पुरस गांधी 2011 में यह आपका TGT में पूचा गया ता महत्तपुन कॉस्चन है अंगला पूच्चन क्या पूच्चन यहां पर देख लेते हैं क्या पूच्च icon नंबर दो आपका यहाँ पर दिया गया है समपूर नंद्र है किसा प्रसाद सह है तो आपका सही आन्सर है राम का सही answer है गांधी जीवनी महत्मा गांधी इसके लेकब रामचंद बर्मा है और अंगला question क्या पूंचा है question number 4 देख लेते हैं कि मनीशी की लोक्यात्रा किसकी जीवनी है जीवनी है और जीवनी से संबंदित महत्वण question है अपने पर तो मनीशी की लोक्यात्रा किसकी जीवनी है तो आपका सही answer विकल्प number C यान की कभी राज गोपीनात की कभी राज गोपीनात विकल्प number C आपका यहां पर सही answer है बिल्कुल सही right answer होगा विकल्प नमबर C, कलम का सिपाही किरती के लेखक कौन है, प्रयम चंद्र हैं, अमरित राय हैं, विश्णु प्रभाकर हैं, राम बलास सर्मा हैं, कौस्चन नमबर 5 है, महत्वपुन हैं, और इसका जो सही आंसर होगा, भै क्या होगा, कलम का सिपाही किरती के लेखक आप से यहां पर पूँचा हैं, और आपका यहां पर सही आंसर है, कौस्चन नमबर 5 का विखल नमबर C, अमरित राय आपका सही आंसर है, अमरित राय बिलकुल सही रायट आंसर होगा, अमरित राय जिन्होंने बता है, कलम का सिपाही, एक जीवनी प्रदान किरती है, और इसके लिए खक अ तो आपका सही आंसर है मदन गोपाल आपका सही आंसर होगा देखिए यह आपको बताना है आत्मकता है संसमनन है रिपूर्टाज है या फिर जीवनी है तो question number 7 का आपका जो सही आंसर होगा वह आपका right answer विकल्प number D आनि की जीवनी आपका यहाँ पर सही आंसर है जीवनी आपका सही आंसर है बिल्कुल सही यहाँ पर पूँचा है कलम का सिपाही के लेखक कौन है यह है एक कलम का सिपाही जीवनी है और इसके लेखक पूँचा ह आपसे प्रेम चंद्र, सरत चंद्र, अमरेत राय या दयानन सरोस्वती, तो question number 8 का आपका जो सही answer है, भै क्या है right answer, तो 8 का right answer आपका यहाँ पर होगा, विकल्प number B, आनि कि अमरेत राय आपका सही answer है, अमरेत राय आपका सही answer है, बिल्कुल सही, विकल्प number B right answer है, question number आपक question number 9 का right answer आबारा मसीहा किसकी जीवनी है तो आपका यहाँ पर सही answer है question number 9 का विकल्प number आपका यहाँ पर be right answer है यानिकी सरत्चंद्र सरत्चंद्र आपका यहाँ पर सही answer विकल्प number be right answer है साहित्यकार है सरत्चंद्र जी की जीवनी है आवारा मसीहा और इसके लेखक हैं जो है आवारा मसीहा किसकी जीवनी है तो यह सरत्चंद्र आपका राइट आंसर है अंगला कॉस्चन क्या है तो अंगला कॉस्चन देख लेते हैं यहाँ पर क्या पूंचा है तो कॉस्चन नमबर 10 पूंचा है यहाँ पर कि आवारा मसीहा इनमें से किस साहितिकार की जीवनी है तो वही question आपका double हो गया है यहाँ पर सरत्चंद्र आपका right answer है आवारा मसीह किस उपरन्यासकार की जीवनी से संबंदित है तो एक question भी वही है आपसे और आपका right answer है सरत्चंद्र आपका right answer है question number 12 यहाँ पर आपसे क्या पूँचा है तो यहाँ पर दिया गया है question number 12 पूँचा है क्या पूँचा है आवारा मसीहा किस विदा की रचना देखिए बही question आपका यहाँ पर डवल हो गया है लेकिन अलग-अलग परिच्छा में इस परकार जो है आपका पूँचा गया question है और आपका सही answer है यह जीवनी है आवारा मसीहा क्या है यह जीवनी है तो विकल्प number आपका C यहाँ पर right answer होगा यहाँ पर पूँचा है आवारा मसीहा की लेखक कौन है लेखक पूँचा है आपसे यहाँ पर कि आवारा मसीहा के लेकक कौन है विश्णू प्रभाकर है रमिस कुन तलमेग हैं स्रीलाल सुकल है या रमिस चंदर साय है तो आपका सही आंसर होगा यहां पर विश्णू प्रभाकर आपका सही आंसर है विश्णू प्रभाकर यानि की विकल्प नंबर यह आपका है मतर आगिये हैं या फिर बिषणूं पुरभाकर कॉस्चन नंबर 14 बताने हैं महत्वपूर्ण है और आपका यहां पर सही नंबर 14 का अन्थिसग्य तो यहां पूण LIhyट में जी сп Mirror के धारग आधारच उपन्यासनात्मक जीबनी है तो बहे किरती बताने कौन सी है सेखर एक जीबनी गुडिया भीतर गुडिया आवारा मसीह या अन्या से अनन्या तक तो पंद्रहे का आपका जो सही आंसर है बहे आपका राइट आंसर पंद्रहे का भी आनकी आवारा मसीह आवारा मसीहा आपका यहाँ पर सही आंसर है और question number आपका यहाँ पर 16 क्या पूंचा है नेमनमया से कौन सी कृति जीवनी विधा से सम्बंदित नहीं है देखे जीवनी विधा से सम्बंदित नहीं है तो बैक कृति कर्चन कन्ना है देखे जीवनी विधा की रचना नहीं है तो बसेरे से दूर आपका रायट आंसर होगा बसेरे से दूर आपका राइट आंसर हरीवन स्राइवज्चन जी की आत्म के ऐ से दूर और अंगला question क्या पूँचा है तो अंगला question यहाँ पर आपका दिया गया है कि इनमें से एक किरती जीवनी नहीं है यहाँ पर भी आपके लिए बताना है कौन सी बहे किरती है जो जीवनी नहीं है question number 17 है महत्तुपूण है और आपका यहाँ पर जो सही answer होगा 17 का बहे विकल्प number C आनिकी अन्या से अनन्या तक अन्या से अनन्या आपका यहाँ पर right answer है देखिए अन्या से अनन्या इस्तरी विथा की आत्मकता है और इसकी लेकी का प्रभाखेतान इसकी लेकी का मानी जाती है अंगले question क्या पूँचा है तो question number आपका 18 यहाँ पर पूँचा है आचार हजारी पर साथ दुबेदी को केंद में रखकर लिखी गई पुस्तक ब्यामकेस दर्वेश के लेका कौन है 18 का answer बताना है ब्यामकेस दर्वेश के लेका कूँचा है और ब्यामकेस दर्वेश जो है आचार हजारी पर साथ दुबेदी की जीवनी है जिसे विश्वनातर पार्टी ने लिखा है अंगले question क्या पूँचा है तो अंगले question आपका यहाँ पर जो है आत्मकता से समबंदित महत्वण question पूँचा क्या है तो देखिया आत्मकता से परस्ट question है यादों की बारात किसकी आत्मकता है यादों की बारात और किसकी आत्मकता है यह आपको यहाँ पर बताना है तो question number आपका एक है और इसका जो सही answer है विकल्प number C आनिकी जो से मलीहाबादी आपका right answer होगा विकल्प नंबर C आपका राइट आंसर है Q410 Matter आपका दो क्या पूँँचा है Q410 Matter आपका यहां पर दिया गया है देख लेते हैं Q410 Matter दो क्या पूँचा गया है तो यहां पर पूँचा गया है आपसे कि विधा की दृष्टी से अस्ति और भवति किर्थी क्या है आत्म कथा है उपन्यास है पत्र साहित है या निवन्द है तो दो का राइट आंसर आप यहाँ पर बताईए क्या होगा question number दो का राइट आंसर महत्वपूर्ण question है और बिल्कुल सही answer है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानिकी आत्म कथा है यह क्या है विधा की दरश्टी से अस्ति और भावती क्या है आत्म कथा है तो विकल्प राइट आंसर आपका यहा पर विकल्कुल सही नंबर बताया है उनका यहां पर सही answer होगा वनु भंडारी एक जो है कहाणी एक एक कहाणी एक कहाणी की लेकी का मनु भंडारी है और अंगला कॉस्च amis कहा क्पोचा गया है तो अंगला कॉस्च आपका Question No. 4 यहाँ पर दया गया है question No. 4 पूंचा है ai miss Fish में से किर्ति आत्म कता नहीं है तो वह कौन सी किरती है जो आत्म कता नहीं है अर्द कता अब मैं नाच्यो बहुत गोपाल या निज बृतांत मेरी आत्म कहानी तो question number 4 का right answer आपका यहाँ पर जो है विकल्प number C यानि की अब मैं नाच्यो बहुत गोपाल आपका right answer होगा विकल्प number C जिन्हों ने बताया है उनका right answer होगा और इसके जो लेखक है सस्वी साहितिकार अमरित लाल नागर का जो है अब मैं नाच्यो बहुत गोपाल सस्वी साहितिकार अमरित लाल नागर का उनसे अब तक की उपन्यासों की लीक से हट कर सरवता मौलिक उपन्यासे ही अंगले question क्या पूचा है गालिप चूटी सराब इन में से किस की आत्म कता है मद्रा रख्यस, मौहन राकिस, कमलीश्वर रवेंद्र कालिया इसका अंसर देग गया है बिल्कुल यहां पर दिया गया है यहां पर आपका सही आंसर है आत्मकता है पूँचा है आपसे यहाँ पर तो यह इसका अंसर देख गया विल्कुल अर्द कतानक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा देखे अर्द कतानक जो है विल्क नंबर सी आपका राइट आंसर है जब कोई व्यक्ति अपनी जीवनी स्वयम लिखता है तो उसे आत्मकता कहते हैं ऐसी दरश्टी से हिंदी की पृत्म आत्मकता बनार्सी दास से जैन इंकी है यह अर्द कतानक मानी गई है हिंदी की कौन सी जो है आत्मकता जो है यहां पर पूँचा है तो वह अर्द कतानक है बनार्सी दास इसके लेखक हैं अंगला कॉस्चन क्या पूँचा है और ये हिंदी में लिखी गई पहली आत्मकता मानी जाती है अंगला कॉस्चन क्या पूँचा है तो देख लेते हैं यहाँ पर आपका क्या दिया गया है अंगला कॉस्चन तो यहाँ पर आपका अंगला कॉस्चन यहाँ पर दिया गया है question number 7 आपसे पूँचा है अर्ध कतानक किस विदा की रचिना है तो वही question आपसे यहाँ पर पूँचा है question गुमा की पूँचा गया है और आत्म कता है अर्ध कतानक क्या है आत्म कता है तो विकल नंबर आपका D यहाँ पर right answer होगा यहाँ पर पूँचा है तो आपका सही आंसर यहां पर है जो बनार्सी दास जैन है इन्होंने लिखी थी हिंदी की पहली आत्मकथा यानि की विकल्प नंबर भी आपका यहां पर सही आंसर होगा अर्द कतानक है तो अर्द कतानक यह फिर से आपका डबल हो गया है आत्मकथा है अर्द कतानक किस वित कुछ आप बीती, कुछ जग बीती, या परिव राजक की प्रजा, या फिर आत्म निरीक्षन, Question number है, आपका यहाँ पर 12 है, और 12 का जो राइट आंसर है, नेता जी स्वास्चंद बौस द्वारा लिखेते, अपनी आत्म कथा का नाम है, तरोन के सौपने, विकल नमबर यहाँ पर राइट आंसर होगा, विल्कुल सही, अंगला Question क्या पूँचा क्या है, तो अंगला Question यहाँ पर दिया गया है, आपका देख लेते हैं, क्या है, Question number 113 पूँचा है, आत्म निरीक्षन किसकी आत्म कथा है, वियोगी हरी, सेट गोबिंद दास, आचा चत्वर सेंसास्त्री, या ब्रंदा बनलाल बर्मा, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, आत्म निरीक्षन, तो इस आत्म कथा मानी जाती है, और इसके जो लेखक हैं, किस की आत्म कथा है, तो बिल्कुल सही, यहाँ पर सेट गोबिंद दास आपका सही आंसर है, 2018 में एक Question Lt. Grade में पूँचा गया था, अंगला Question क्या पूँचा गया है, हिंदी में दलित साहित्त की पहली आत्म कथा किसे ने लिखी, हिंदी में, हिंदी में दलित साहित्त की पहली आत्म कथा किसे ने लिखी, ओम प्रकास बालमिकी ने, मोहन दास, नियमी सराय, या फिर कौसल या वैसत नत्री ने, या सूरजपाल ने, आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा, विकल्प नंबर B, मोहन दास, आपका यहाँ पर राइट आंसर है, बेलकुल सही, विकल्प नंबर B, जिन्हों ने बताया है, उनका यहाँ पर राइट आंसर होगा, तो इस प्रकार अपने हाँ पर बहुत ही महत्तपूर्ण कॉस्चन कंप्लीट हुए क्यांसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वेल आइकन दबाएं और पर क्लिक करें